सिवान में बेखौप अपराधियों ने गोली मारकर कर दी एक युवक की हत्या इलाके में दहशत का महौल पुलिस मामले की जाज परताल में जुटी बिहार के सिवान से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है जहां सिवान में अपराधियों ने एक युवक को गोली मार कर मौत के घाट उतार दिया है पूरी घटना सिवान जिले के जीवी नगर्थाना शेतर में घटी हुई है जहां जीवी नगर्थाना शेतर के सत्वार चवर में मंगलवार की शाम अपराधियों ने पुलिस को खुली चुनोती देते हुए एक युवक को गोली मार कर हत्या कर दी प्राप्ति जानकारी के मुताबिक सत्वार गाओं के पश्चिम टोला मठिया में दिन दहारे एक युवक की गोली मारकर हत्या की घटना को अंजाम दिया गया है जिसको लेकर इलाके में देहशत का महौल बना हुआ है हत्या की घटना को लेकर आसपास के लोगों में अफरात अफरी का महौल बना हुआ है संध्या तकरीबन पाज बजे सत्वार गाओं में अंधादून फाइरिंग कर अपराधियों ने एक युवक को गोली मारकर हत्या कर दी अस्थानिय लोगों का कहना है कि चारपाज की संख्या में सत्वार मठिया के समीब कुछ लोग बैठे हुए थे उसी में किसी बात को लेकर विवाद हुआ तब ही एक युवक की गोली मारकर हत्या कर मौके से अन्ने लोग फरार हो गये गोली लगने के बाद युवक भागते भागते युवक बागीचे में जाकर गिर गया जोरान उसकी मौत हो गई घटना के सूचना मिलते ही अस्थानिय लोगों की घटनास्तल पर भीर लग गई युवक की पहचान बरहरिया थाना शेतर के तिलसंडी गाओं के चंदन यादों की रूप में हुई है इस संबंद में इंस्पेक्टर अखिलेश कुमार ने बताया की सत्वार में गोली लगने से युवक की मौत हो गई है युवक की पैचान बरहरिया थाना चेतर के तिलसंडी गाउं का चंदन यादों के रूप में हुआ है फिलहाल शब को पुलिस अपने कबजे में लेकर पोश्ट माटम के लिए सदर अस्पताल भेज दी है आप देख सकते हैं तस्वीरों में किस प्रकार घटना के बाद सदर अस्पताल में परिजन की भीर उंगरी हुई है बिहार में जिस तरह से लगतार अपराधियों का मनुवल बढ़ रहा है दिन दहारे किसी के हत्या कर देना और लूट करना आम बात हो गया है अपराधियों में पुलिस का डर थोड़ा सा भी नहीं दिख रहा है जिस तरह सिवान में अपराधियों ने एक युवक को गोली मार कर मौत के घाट उतार दिया अब देखना ये होगा कि पुलिस इस मामले में क्या कुछ खुलासा कर पाती है तो फिर से आपको बता दे कि बिहार के सिवान से इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है जहां सिवान जले के जिवी नगर थाना शेतर के सतवार गाउं में एक युवक की अपराधियों ने गोल मार कर हत्या कर दी युवक की पहचान बरहरिया थाने चेतर के तिल संडी गाउं के चंदन यादों के रूप में हुई है फिलाल पुलिस मामली की जाज पर ताल में जुट गई है